नमस्कार दोस्तों, Indian Railway दुनिया का फोर्थ सबसे बड़ी रेलवे नेटवर्क, जो अमेरिका, चाइना, रसिया के बाद सबसे बड़ा नेटवर्क है, जो तकरीबन पचहत्तर हज़ार किलोमीटर में फैला है। Indian Railway के अंतर्गत प्रतिदिन तकरीबन तेरह हज़ार से भी ज़्यादा ट्रेनें चलती है, जिसके वजह से भारत में काफ़ी सारी ट्रेनें डिले होती है और अपने कहे टाइम से काफ़ी लेट भी हो जाती है। बट आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे ट्रेन के बारे में भी बताऊंगा जो भारत की सबसे फास्टेस्ट ट्रेन के रूप में भी जाना जाता है, जो कभी भी आज तक डिले नहीं हुए। तो वीडियो को पूरा देखना, एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस वीडियो में पाँच फास्टेस्ट ट्रेन के बारे में बताऊँगा, जो कि मैं सबसे लास्ट यानी फिफ्थ से स्टार्ट करूंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। Fifth, Delhi Howrah Rajdhani express. New Delhi railway station से हावड़ा स्टेशन के बीच चलने वाली ये 135 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से चलती है, जो भारत की फिफ्थ फास्टेस्ट ट्रेन के रूप में इसे जाना जाता है। फोर्थ, shatabdi express. तेज रफ्तार से चलने वाली यह भारत की सबसे पुरानी ट्रेन में से एक है, जिसकी स्पीड तकरीबन 150 किलोमीटर प्रति घंटा है। ट्रेन काफ़ी पॉपुलर है क्योंकि यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से फैसिलिटी मिलती है, जिसके वजह से यह shatabdi express काफ़ी पॉपुलर है। यह shatabdi express दिल्ली से अलग अलग राज्यों की राजधानी तक चलती है, जो भारत की फोर्थ फास्टेस्ट ट्रेन में से एक है। Third, Mumbai Delhi rajdhani express. Mumbai से दिल्ली तक चलने वाली यह ट्रेन लगभग लगभग shatabdi express train के बराबर ही इसकी स्पीड है, जिसका स्पीड अनुमानित तौर पर 150 से लेकर 160 किलोमीटर प्रति घंटा बताई जाती है। इस ट्रेन में भी सभी तरह के फैसिलिटी उपलब्ध होती है, खाना से लेके आपको डिनर वगैरह जो भी चाहिए आपको सारे के सारे मिल जाएंगे, जिसकी क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों ही शानदार होती है। वहीं अब बात करते हैं भारत के सेकंड फास्टेस्ट ट्रेन, जिसका नाम है gatimaan express. Gatimaan express भारत की सेकंड फास्टेस्ट ट्रेन में से एक है, जिसकी स्पीड तकरीबन एक सौ पैंसठ से 170 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से चलती है। दिल्ली से झांसी की ओर जाती है, जो एक बहुत ही वीआईपी ट्रेन के रूप में इसे जाना जाता है। यह ट्रेन में काफ़ी सारे वीआईपी ट्रीटमेंट भी मिलते हैं। अगर आप कभी ट्रैवल किए होंगे तो आपको यहाँ पे चॉकलेट और गुलदस्ता देकर स्वागत किया जाता है। इतना ही नहीं, यहाँ सभी तरह के डिलीशियस फूड की भी फैसिलिटी होती है, आप जैसा चाहें वैसा खा सकते हैं। ऐसे में अगर आप इस ट्रेन में अभी तक ट्रैवल नहीं किए तो एक बार ज़रूर इसका एक्सपीरियंस लें। वहीं भारत की सबसे फास्टेस्ट ट्रेन है नरेंद्र मोदी द्वारा अपनी महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट मेक इन इंडिया के तहत बनाया गया vande bharat train. Vande bharat train की स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा बताई जा रही है, जो मेट्रो की तरह ही बहुत ही लग्जरी और एडवांस ट्रेन के रूप में इसे देखा जाता है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आप बैठ के ट्रैवल कर सकते हैं, जो फिलहाल दो रूट पर चलती है। पहले रूट दिल्ली से कटरा तक जाती है, वहीं दूसरा दिल्ली से वाराणसी के लिए जाती है। तीसरा भी ऑपरेशनल होने वाला है, जो मुंबई से लेके पुणे तक चलाई जाएगी। किराए की बात करूँ तो तकरीबन 1500 से लेके 3000 तक के बीच में इसका किराया होता है। ऐसे में अगर आप इस वंदे भारत ट्रेन में अभी तक ट्रैवल नहीं किए हैं तो एक बार मेरे हिसाब से आपको ज़रूर ट्रैवल करना चाहिए, क्योंकि भारत में ऐसी ट्रेन पहली बार आई है जो बहुत ही शानदार और लग्जरी ट्रेन है। ऐसे में आपको एक बार ज़रूर ट्रैवल करना चाहिए। अब यहाँ तो मैंने पाँच ऐसे ट्रेन के बारे में बता दिया जो कि भारत के फास्टेस्ट ट्रेन में से एक है।
बट आज मैं आपको इसी वीडियो में इंडियन रेलवे के कुछ Intresting फैक्ट्स बताऊंगा जो शायद आपको भारतीय नागरिक होने के वजह से आपको ज़रूर जानना चाहिए। पहला, इंडियन रेलवे 169 ईयर वर्ल्ड पुरानी है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। पहली बार इंडियन रेलवे को अठारह सौ तिरपन में मुंबई बोरी बांद्रा से लेके थाने के बीच में चलाया गया था, जिसकी डिस्टेंस तकरीबन 34 किलोमीटर थी। दूसरी Intresting fact, इंडियन रेलवे का पहला वर्कशॉप बिहार में मुंगेर के जमीयतपुर में ब्रिटिश द्वारा बनाया गया था, जिसकी स्थापना अठारह सौ बासठ में की गई थी। नेक्स्ट Intresting fact है, इंडियन रेलवे चार यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट को कंट्रोल करती है, यानी कि ऑन करती है, जो कि एक अपने आप में रिकॉर्ड है। पहला यूनेस्को हेरिटेज साइट है दार्जिलिंग, दूसरा है छत्रपति शिवाजी टर्मिनल, तीसरा है नीलगिरी माउंटेन और चौथा है Shimla station. Fourth interesting fact है, इंडियन रेलवे के पास दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है, जिसकी लेंथ तकरीबन तेरह सौ छियासठ मीटर है। यह कोई और स्टेशन नहीं बल्कि गोरखपुर जंक्शन में ही है। नेक्स्ट इंडियन रेलवे की Intresting fact है कि यह दुनिया की इकलौती ऐसी ट्रेन है जहां पर एक ही लोकेशन पर दो अलग-अलग स्टेशन है। मैं बात कर रहा हूं अहमदनगर की, जहां पर श्री रामपुर और बेलापुर स्टेशन एक ही लोकेशन पर सिचुएटेड है, हालांकि एक दूसरे के अपोजिट में बट एक ही लोकेशन पर है। नेक्स्ट Intresting fact यह है कि यह इंडियन रेलवे दुनिया के सबसे ऊंचे ब्रिज चेनाब ब्रिज को ऑपरेट करती है, जो अपने आप में एक विश्व रिकॉर्ड है। इसके अलावा हावड़ा स्टेशन भारत का सबसे बिजिएस्ट स्टेशन में से एक है। वहीं मथुरा जंक्शन के पास सबसे ज़्यादा रूट को मर्ज किया गया, जो कि तकरीबन सात अलग-अलग रूट्स के लिए एक ही पॉइंट पर एक ही जगह पर मर्ज किया गया। इसके अलावा इंडियन रेलवे के पास दुनिया का किसी भी रेलवे के मुकाबले सबसे ज़्यादा कर्मचारी है, जो कि अप्रॉक्स में 1.4 मिलियन बताए जाते हैं। ऐसे में आप इस Intresting fact के बारे में जानकर आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपसे रिक्वेस्ट करना चाहिए, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद दोस्तों।